तो दोस्तों ये रहा दीघा का गेट, बहुत ही बढ़िया है। और ये कौन सा जंतु है इतना खतरनाक। और दोस्तों देख सकते हो दीघा का व्यू कुछ ऐसा है। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बढ़िया होंगे। और आज मैं जाने वाला हूँ दीघा, वीडियो में एंड तक बने रहना। और दीघा में जाने के बाद बहुत ही मजा आएगा, आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहना। और आप लोग भी मोबाइल में देख के जितना हो सके दीघा का फीलिंग लेना। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हमारा ये FIRST VLOG है। और आप लोग जितना हो सके शेयर भी कर देना। तो दोस्तों चलिए पहले निकलते हैं, उसके बाद आप लोगों से बस में मिलते हैं। तो दोस्तों फाइनली हम लोग बस के पास आ चुके हैं और अभी बज रहा है रात का साढ़े ग्यारह। हम लोग इतना लेट करके निकल रहा हूँ इसलिए कि हम लोगों का घर से दीघा सिर्फ 120 किलोमीटर है। और हमारा चैनल का FIRST VLOG दीघा से चालू हो रहा है। और चलिए आप लोगों को पूरा बस का रिव्यू दिखाते हैं। ये रहा हम लोगों का बस, जो कि इससे हम लोग दीघा जाने वाला हूँ। चलिए आप लोगों को पूरा बस का रिव्यू करके दिखाता हूँ, जो कि इस बस से हम लोग जाने वाला हूँ पूरा दीघा। और इस बस का नाम है बगला देवी। और आज बहुत ही मज़ा होने वाला है क्योंकि मैं दीघा जाने वाला हूँ पहली बार। पहली बार नहीं, ये लेके मैं दो बार दीघा घूम लूँगा। चलिए आप लोगों को अच्छे से दिखाता हूँ बस का रिव्यू। और इसने मेरे को टिकट दिया, चलिए इसको पूरा फुल दिखाते हैं इसका फेस। ये देखो गाइस, देख सकते हो इसका फेस, ये इसने मेरे को टिकट दिया है। और अभी बस का पीछे सामान लोड हो रहा है, चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। हाँ ये रहा सामान। और ये बस का पीछे हम लोगों का ज़रूरतमंद सारा सामान लोड हो रहा है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो। और अभी बज रहा है रात का ग्यारह और हम लोग जाने वाले हैं रात का साढ़े बारह बजे। हम लोगों का बस स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों ये रहा मेरा फेस, जो कि बहुत अंधेरा है, इसलिए मैं आपको मेरा फेस अच्छे से दिखा नहीं पा रहा हूँ। तो दोस्तों मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मेरा इस चैनल में हर रोज़ ब्लॉग आने वाला है। और हम लोग आज दीघा जाने वाला हूँ। मेरा फेस देख के शायद आप लोगों को अंदाज़ा लग गया होगा कि मैं कितना खुश हूँ। तो दोस्तों चलिए अब बस में चढ़ के दिखाते हैं। तो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं दीघा गेट। और इसके ऊपर एक गोल टाइप का बॉल देख रहे हो, ये बॉल को पृथ्वी के जैसा बनाया गया है और इसमें लिखा गया है कि बिस्वा बांग्ला। और अभी बज चुका है रात की साढ़े तीन और मैं साढ़े तीन बजे आपको दिखा रहा हूँ कि दीघा की गेट कैसा है। पूरा लाइटिंग ही लाइटिंग आप लोग देख रहे हो। तो दोस्तों चलिए आप लोगों से मिलते हैं एकदम दीघा में जाके। तो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं दीघा में और अभी बज चुका है साढ़े छः और आप लोग देख रहे हो कि सूरज उठ रहा है धीरे धीरे। और इधर सूरज उठ रहा है, क्या ही प्यारा लग रहा है ये सूरज, जो कि आप लोग देख रहे हो। और ये है दीघा, कैसा ढेव मार रहा है देख सकते हो आप लोग। और इधर कितना सुंदर ढेव मार रहा है, मेरे को तो देख के बहुत ही प्यारा लग रहा है। और सूरज भी इधर से बहुत प्यारा ही उठ रहा है। और इधर बहुत सारा बंदा, बहुत आदमी है इधर, बहुत, जो कि बहुत सारा लोग बहुत दूर दूर से आया है दीघा घूमने के लिए हम लोगों की जैसा। और दीघा का व्यू कतई मस्त लग रहा है मेरे को। आप लोगों को कैसा लगा मेरे को ज़रूर से ज़रूर कमेंट में बताना। और इधर एक के बाद एक ढेव आ रहा है, कतई जहर वाला ढेव, बहुत प्यारा सा ढेव आ रहा है, एक के बाद एक, एक के बाद एक ढेव आए जा रहा है, आए जा रहा है, जो कि आप लोग स्क्रीन में देख रहे हो। और इधर आ चुका है कैमरा वाला चचा।
और हम लोगों को दीघा में मिला एक क्या चीज़, आप लोग कमेंट में बताना, मेरे को ये पता नहीं है एक कौन सा चीज़ है। मैं तो पहले बार देख के पूरा डर ही गया था। तो दोस्तों इधर इतना सारा लोग इकट्ठा हो गया है और मेरे आगे से देख रहे हो किसने घोड़ा लेके चला गया है। और कितना प्यारा व्यू है ये दीघा में। और कोई कोई सेल्फी ले रहा है, कोई कोई दीघा का सूरज उठना देखने आया है और कोई कोई फ़ोटो खींचने आया है और कोई कोई नहाने आया है। जैसे कि हर बंदा ही नहाएगा, मैं भी नहाऊंगा, लेकिन मैं लोग देखने आया हूँ सूरज उठना। तो दोस्तों सूरज थोड़ा सा जूम करता हूँ, देखो ये रहा सूरज, जो कि आप लोग देख रहे हो। बहुत ही प्यारा सूरज उठता है इधर से। जैसे कि आप लोग देख सकते हो पानी के ऊपर से सूरज कैसे एकदम पानी के ऊपर से उठ गया, मेरे को तो ऐसा ही लगा। तो दोस्तों मेरा कैमरा ज़्यादा जूम करने पर मेरा कैमरा ज़्यादा लोड नहीं ले पा रहा है, इसलिए मेरे को थोड़ा कम जूम में ही देखना पड़ेगा ये सूरज को, और आप लोगों को भी दिखाना पड़ेगा थोड़ा कम जूम करके। ये आगे का लड़का क्या कर रहा है मेरे को मालूम ही नहीं है, हाथ दो उठा के ऐसा क्या घंटी बजा रहा है या क्या कर रहा है, मेरे को तो देख के हंसी आ रहा है। तो दोस्तों ये रहा हम लोगों का सारा दोस्त जो कि आया है सब लोग दीघा घूमने के लिए। ये सारा जो जितना भी दोस्त देख रहे हो सारा हम लोगों का ही है और हम लोगों का साथी आया है। तो दोस्तों ये दो फोटो देख लो, ये है मेरा फोटो और आप लोग देख सकते हो। और इधर हम लोग और हम लोग इधर थोड़ा मस्ती कर रहे हैं, जो कि आप लोग सुन रहे हो साइड में बहुत ही मस्ती हो रहा है इधर। और ये लोग इतना फनी फनी बात कर रहा है, मेरे को तो सुन के ही हंसी आ रही है, इसलिए आप लोगों से भी थोड़ा शेयर कर दिया, जो कि आप लोग भी सुन सकते हो। तो दोस्तों अब आप लोग अच्छे से देख लो कैसे ढेव उठ रहा है। तो दोस्तों बहुत बहुत ही प्यारा टाइप का ढेव उठ रहा है और इधर का पानी में बहुत ही नमक है, बहुत बहुत ज़्यादा। आप लोग अगर नहाओगे तो आप लोगों का शरीर और आप लोगों का फेस बहुत ही जलेगा और शरीर जलेगा जलेगा, उसके ऊपर से पानी इतना ठंडा है, इतना ठंडा है बर्फ़ की जैसा। फिर भी हम लोग नहाऊंगा वो दस बजे के टाइम पे, जितना भी ठंडा पानी रहो, लेकिन मैं लोग तो नहाऊंगा क्योंकि दीघा का तो मज़ा लेना है ना। और इधर से देखो दीघा का पूरा शहर दिख रहा है और बहुत सारा लोग आया है घूमने के लिए। आप लोगों को मोबाइल में कैसा लग रहा है मेरे को पता नहीं है, लेकिन मेरे को इधर बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही प्यारा नज़ारा है इधर। तो दोस्तों एक बात बताऊं, मैं पूरी रात बिन सोए दीघा आया, इसलिए मेरे को पूरा ये पूरा सपना सपना लग रहा है, मेरे को रियल नहीं लग रहा है। जैसे मैंने कुछ ख़राब चीज़ पी लिया वैसे मेरे को लग रहा है। फिर भी मैंने बहुत ही प्यारा मज़ा लिया इस दीघा का और बहुत ही अच्छा लगा मैंने दीघा आके, और इतना मज़ा आ रहा है दीघा में कि क्या ही बताऊं।
तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हो, रोटी का तरह फूल के उठ रहा है दीघा का पानी और ढेव बन के आ रहा है। और इस पानी में पूरा नमक नमक भत्ती है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो। ये पानी देख के ही आप लोगों को पता चल गया होगा कि कितना नमक है इस पानी में। आप लोगों को तो पता ही होगा कि समुद्र के पानी में कितना नमक होता है, जैसे आप लोग वीडियो में देख के ही समझ गए होंगे। तो दोस्तों अभी घर जाने का टाइम हो चुका है हम लोगों का। अभी करीबन करीब दो बज चुका है और दो बजे का व्यू देखो, पूरा पानी आ चुका है ऊपर तक। और हम लोग घर जाने वाला हूँ अब, और मेरे को बहुत ही ज़्यादा नींद आ रही है, बहुत ही ज़्यादा। और मेरे को इधर एक पल भी रहने का मन नहीं कर रहा है और मेरे को लग रहा है कि अभी इधर ही सो जाऊँ, मेरे को इतना नींद आ रही है। और आप लोग आगे जैसे कि देख सकते हो पूरा पानी ही पानी दिख रहा है, किनारा नहीं है, सिर्फ पानी ही पानी। और इधर इतना लोग आया है सब घूमने के लिए, बहुत बहुत दूर से आया है। और इधर करीबन करीब पाँच हज़ार से भी ज़्यादा लोग आया है घूमने के लिए। और आप लोग दीघा आओगे बहुत ही प्यारा लगेगा आप लोगों को भी। और इधर बहुत कैमरा वाला है फ़ोटो उठाने के लिए, बहुत सारा घोड़ा है, गाड़ी है, बहुत कुछ है इधर, नौका है, जहाज़ है, आप लोग इसमें चढ़ सकते हो। जैसे कि आप लोग देख रहे हो बहुत सारा लोग नहाया है इधर। तो दोस्तों फाइनली हम लोग हमारा बस में आ चुके हैं और इधर देख सकते हो बस स्टैंड। और ये बस स्टैंड सिर्फ और सिर्फ लग्जरियस बसों के लिए ही है। और इस बस स्टैंड का व्यू भी कतई जहर है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो। और इस बस स्टैंड में आप लोगों को बहुत सारा शानदार शानदार बस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों हमारा आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। आप लोगों के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए परिवार को स्वस्थ रखें और खुद भी स्वस्थ रहे। Bye bye.